हेलो एवरीवन, NeelamKi recipe में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज आपके साथ मैं ये दो एक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही टेस्टी है, क्योंकि आपने बहुत सारी Egg curry की रेसिपी खाई होगी, लेकिन एक बार आप ये और ये Egg curry की रेसिपी खा कर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल NeelamKi recipe को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं कि ये Egg curry की रेसिपी हम बनाते हैं।
तो सबसे पहले ये Egg curry की रेसिपी आपके साथ मैं शेयर करूंगी। तो चलिए इसके रेसिपी नोट कर लीजिए और इसको बनाते कैसे हैं प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो इस Egg curry recipe बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई या पैन लेंगे, उसे हाई फ्लेम पे हीट करेंगे और इसे हम बनाएंगे मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों के तेल में। सरसों के तेल पे जब ये हल्का सा गर्म हो जाए तब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा, यहाँ पे मैं डालूंगी दालचीनी और दो डालूंगी मिर्च। उसके बाद बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसे अच्छी तरह से सौटे कर लेंगे, यानी कि इसे आपको ब्राउन होने तक से अच्छी तरह से भून लेना है, इसे ब्राउन करना है जिससे कि इसका थोड़ा सा कच्चापन दूर हो जाए। ये Egg curry का मेन पार्ट है, इसे आप बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा। थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे जिससे कि इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर आए और ये प्याज जो है गलने में आसानी हो जाए। तो इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। अब यहाँ पे मैंने एक टोमेटो का प्यूरी बना के रखा था जो कि इसमें अभी यहाँ पे हम डालेंगे। अगर आप छोट सोचे तो टमाटर को छोटे छोटे टुकड़े कट कर भी डाल सकती हैं, लेकिन अगर आप प्यूरी बना के डालेंगी तो ये जो ग्रेवी है उसकी जो थिकनेस है बहुत ही अच्छी आती है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है टोमेटो और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब प्याज इसे थोड़ा सा और भुनेंगे जब तक ये टमाटर का जो कच्चापन है वो दूर नहीं हो जाए। तो इसे तीन से चार मिनट हमें भून लेना है। उसके बाद इसमें कुछ स्पाइसेस डालेंगे, जिसमें मैं वन टीस्पून टर्मरिक पाउडर ले रही हूँ, वन टीस्पून यहाँ पे मैं ले रही हूँ यहाँ पे चिली पाउडर, वो आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकती हैं। यहाँ पे डेढ़ चम्मच मैंने लिया है चिकन मसाला और फिर यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा मैंने लिया है यहाँ पे जीरा और ब्लैक पेपर, इन दोनों का पाउडर मैंने लिया है। अब इन सब मसालों को हमें और भी अच्छी तरह से भून लेना है। लो फ्लेम पे अगर आप चाहें तो आप इसे कवर करके भी भून सकती हैं, या जब तक ये तेल को अच्छी तरह से रिलीज़ ना कर दे तब तक मसाले को हमें अच्छी तरह से भून लेना है। तो यहाँ पे देखिए मसाला हमारा अच्छी तरह से भुन गया है और आप देख सकती हैं कि मसाले से खुशबू अच्छी आ रही है और तेल भी बहुत ही अच्छी तरह से रिलीज़ भी हो गया है। अब इसे आपको गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम कर लेना है और यहाँ पे एक सीक्रेट मसाला मैं ऐड करूँगी, वो सीक्रेट मसाला है टोमेटो केचप। अब ये टोमेटो केचप स्वीट वाला नहीं है, ये हॉट टोमेटो मैगी सॉस जो आता है वो मैंने यहाँ पे वन स्पून डाला है। इसको डालने से Egg curry का स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब इसमें हम डालेंगे भर भर के धनिया पत्ता, कोई कंजूसी नहीं कीजिएगा, धनिया पत्ता को भर भर के डालिएगा। उसके बाद इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। ये देखिए पानी इसमें बहुत ज़्यादा थिन भी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है, एक अच्छी कंसिस्टेंसी रखनी है हमें थिकनेस इसमें जो ग्रेवी है उसमें।
तो यहाँ पे देखिए, अब इसमें जो मैंने एग बॉयल किया है उस एग को यहाँ पे मैं कट करके डालूँगी। ये देखिए, यहाँ पे मैंने दो तरह से डाला है। यहाँ पे चार अंडों को मैंने इस तरह कट करके डाला है और फिर मैंने कुछ अंडे को खड़े डाला है। तो जिस तरह से आपको पसंद हो, लेकिन ये जो कट करके अंडे आप डालिएगा ये खाने में इतना इसका स्वाद आता है कि आप खाते ही रह जाएंगे। तो जैसे कि बच्चे जो हैं तो उनके पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने बनाया है कि अगर बच्चे नहीं ग्रेवी वाला ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो वो ऐसे भी खा सकते हैं, बट ग्रेवी के टेस्ट में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, सारा टेस्ट बिल्कुल परफेक्ट है। और इस तरह ये इतना ज़्यादा एब्जॉर्ब कर जाता है ये मसाला, और इसे हमें बहुत ज़्यादा चलाना नहीं है, बहुत ज़्यादा पकाना भी नहीं है, बस थोड़ा देर इसे उबालेंगे और ये ग्रेवी आपकी तैयार है। अब इसे हम सर्व करेंगे। तो ये Egg curry की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये पसंद आई होगी तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। ये कमेंट करना बिल्कुल फ्री है और हमें बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत मोटिवेशन मिलती है हमें आप सभी के कमेंट्स पढ़ के, इसलिए कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी इसमें से कौन सी Egg curry अच्छी लगी। तो ये तो मैंने आपके साथ पहली रेसिपी शेयर की, अब आपके साथ मैं शेयर करती हूँ दूसरे Egg curry की रेसिपी कि उसे मैंने कैसे बनाया है। तो यहाँ पे चलिए अब ये रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ये Egg curry भी बहुत ही यूनिक तरीके से बनाया, बचपन से मैं बनाती आई हूँ। तो अब इसे कैसे बनाते हैं चलिए उसे हम देख लेते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक तड़का पैन लिया है और इसमें डालेंगे थोड़ा सा कुकिंग ऑयल और इसमें हम डालेंगे जो अंडे होते हैं उनको तोड़ के। इसे बिल्कुल हाई हीट नहीं करना है, हल्का सा हीट करना है, उसके बाद ही अंडे डालने हैं। उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम करना है, तब हमें पकाना है। इसमें आपको अभी कुछ भी डालने की ज़रूरत आपको नहीं है। तो यहाँ पे देखिए मैंने अंडे तोड़े और इसमें डाल देंगे इस तरह। ये देखिए, जब मैं बहुत छोटी थी तो मैं ये रेसिपी गांव जब जाती थी तो वहाँ खाया करती थी, तो मुझे ये बहुत पसंद आता था। तो मुझे लगा कि आपके साथ इसे मैं शेयर करूँ। तो इस तरह इसे हम धीरे-धीरे करके पलट लेंगे। इसमें अभी आपको कुछ नहीं डालना है। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा अनियन वगैरह डाल सकती हैं, लेकिन अगर आप कुछ नहीं भी डालेंगी तो भी ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसे हल्का हल्का सा साइड से इस तरह हम बहुत ही सावधानी से इसे हम पलट लेंगे। दोनों साइड से इसे हमें सेकना होता है। ये देखिए, और इसे बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पे ही पकाएंगे, क्योंकि इस तरह अगर हाई फ्लेम पे पकाएगा तो ऊपर से ये जल जाएगा और अंदर कच्चा रह जाएगा। तो इसे हमें क्या करना है कि बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पे दोनों साइड में हमें अच्छी तरह से पका लेना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। अब ऐसे कर करके हमें सारे अंडे जितने भी हैं उनको इस तरह से पका लेना है। जिस तरह मैं ये यहाँ पे अभी फ्राई जैसा कर रही हूँ, तो छोटे-छोटे ऐसे बना लेना है। इसे गांव में पोज कहते थे। आप इसे किस नाम से जानते हैं ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ये बहुत ही टेस्टी होता है बनाना, और लेकिन यहाँ पे मैं पोज नहीं बना रही हूँ। अगर आप चाहेंगे तो मैं उसके वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी, बहुत ही अच्छा लगता है। आज मैं कुछ डिफरेंट सा बता रही हूँ, क्योंकि एक ही तरह के Egg curry खा के हम बोर हो गए थे, तो लगा कि कुछ नया आपके साथ मैं शेयर करूँ और ये रेसिपी मैं आपके साथ शेयर की। तो इस तरह आपको छोटे-छोटे ये बना लेने हैं। ये देखिए तो सभी मैंने इस तरह तैयार कर लिए हैं। अब इसका मैं तैयार करूँगी ग्रेवी। उसके लिए मैं मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ। इसे आप सरसों के तेल में ही बनाइएगा, इसका स्वाद बहुत अच्छा आएगा। एक चम्मच मैंने जीरा डाला है और यहाँ पे हाफ टी स्पून मैंने लिया है यहाँ पे मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून मैंने लिया है यहाँ पे टर्मरिक पाउडर। इसको इसमें डालेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखा है मैंने, हाई फ्लेम नहीं रखना है। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे दो चम्मच भर के अदरक और लहसुन का इस तरह प्यूरी, ये देखिए, और या पेस्ट भी आप बना के डाल सकते हैं। तो दोनों का पेस्ट मैंने डाला है और इसे थोड़ा सा हम भून लेंगे। जब इसका कच्चापन दूर हो जाएगा तब तक इसे भून लेना है आपको। अब यहाँ पे स्टार्टिंग पे मैंने जो टर्मरिक और चिली पाउडर डाला है उससे इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब यहाँ पे एक मसाले में डाल रही हूँ। इस मसाले को मैंने दही में बना के रखा था, तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है कि जो भी मसाले इस दही में मैंने मिक्स किया था, इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और इसको भी हम डाल के और बिल्कुल यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम टू लो कर लेंगे, क्योंकि दही डालने के बाद अगर हाई फ्लेम आप करेंगे तो दही फट सकता है, तो ग्रेवी फटा-फटा सा लगेगा। तो मीडियम टू लो फ्लेम पे भुनेंगे। यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का टमाटर और उसका प्यूरी बना लिया है, उसको भी इसमें हम डाल लेंगे। इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अभी तक मैंने गैस का फ्लेम मीडियम ही रखा है। यहाँ पे अपने स्वाद अनुसार आप नमक डालिए और इसे अगर आप चाहे तो आप ढक के यानी कवर करके भी पका सकती हैं या आप खुले में भी पका सकती हैं। अब यहाँ पे आप देख सकती हैं कि जो तेल है बिल्कुल रिलीज़ हो गया है, यानी कि ये मसाला भुन के बिल्कुल तैयार हो गया है। यहाँ पे आप डालेंगे थोड़ा सा पानी। आप अपने पसंद के अनुसार पानी कम ज़्यादा डाल सकती हैं, लेकिन इसकी ग्रेवी बहुत ज़्यादा थिन नहीं करनी होती है। इसकी ग्रेवी गाढ़ी सी रहती है तो ही ये कढ़ी बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ एक कप पानी डाला है और इसे हम हल्का सा बॉयल होने देंगे। तो जब उबाल आ जाए इसमें तब यहाँ पे हम ऐड करेंगे थोड़ा सा धनिया का पत्ता। ये देखिए धनिया पत्ता, फ्रेश धनिया का पत्ता, विंटर का सीजन है तो धनिया पत्ता भर भर के आप इसमें डालिए और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब इसमें एक उबाल और आ जाए तब यहाँ पे हमें डालना है जो मैंने यहाँ पे एक के लिए बना के रखा हुआ है, जो छोटे छोटे से पोज, वो पोज को इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए सभी मैंने तैयार कर लिए हैं और इसको इसमें डालने के बाद आपको सिर्फ दो से तीन मिनट ही उबालने हैं, बहुत ज़्यादा टाइम इसे नहीं उबालना है इसमें डाल।
डालने के बाद ये देखिए।
तो ये देखिए अब बिल्कुल ये बनके तैयार हो गया है। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे गर्मा गर्म हम सर्व करेंगे।
तो आप सभी को ये Egg curry की रेसिपी कैसी लगी, इनमें से कौन सी रेसिपी आपको ज़्यादा अच्छी लगी, प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो पसंद आई होगी तो जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए इसी तरह और भी यूनिक रेसिपी लेके आपसे फिर मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye, take care.